जय हिंद। दोस्तों तो चलिए इस वीडियो में हम लोग नज़र डालते हैं कल यानी कि 27 जुलाई को भारत का क्या शेड्यूल रहने वाला है पेरिस ओलंपिक में और भारत के कौन से खिलाड़ी हमको किन इवेंट्स में कल नज़र आएंगे, इस वीडियो में चलिए हम लोग जानते हैं। तो सबसे पहले अगर हम लोग शुरू करते हैं यहाँ पर बैडमिंटन से, तो बैडमिंटन के मेन सिंगल्स के जो मुकाबले हैं वो कल से शुरू हो जाएंगे, जहाँ पर मेन सिंगल्स में भारतीय स्टार lakshyasen का यहाँ पर मुकाबला होगा के कॉर्डोन से और ये मुकाबला हम लोग देख सकते हैं कल शाम यहाँ पर सात बज के दस मिनट से। इसके बाद बैडमिंटन में ही मेंस डबल्स के मुकाबले भी कल से शुरू हो रहे हैं, जहां पर भारतीय स्टार जोड़ी सात्विक साईराज रांकी रेड्डी और चिराग शेट्टी ये लोग भी उतरेंगे अपना मैच खेलने। इनका मुकाबला होगा एल कर्वी और आर लबर से। इनका मुकाबला हम लोग देख सकते हैं कल रात के आठ बजे से। इसके बाद यहाँ पर वुमेंस डबल्स के मुकाबले भी कल से शुरू हो रहे हैं, जहाँ पर भारतीय जोड़ी तनिषा क्रास्टो और ashwiniponappa ये लोग उतरेंगे अपना मैच खेलने और इनका मैच होगा रात के ग्यारह बज के पचास मिनट पर और इनका मुकाबला होगा एच वाई कॉन्ग और एस वाई किम से। इसके बाद अगर हम लोग rowing पर नज़र डालें तो rowing में कल एक ही इवेंट होगा, जहां पर मेन सिंगल्स कल हीट्स में उतरेंगे भारत के बलराज पंवार और ये जो इवेंट है ये हम लोग देख सकते हैं दोपहर के साढ़े बारह बजे से। इसके बाद यहाँ पर अगर हम लोग shooting पर नज़र डालें तो shooting में 10 metre air rifle mix team के क्वालिफिकेशन और मेडल जो राउंड है वो भी कल हो जाएंगे। तो यहाँ पर पहला जो मेडल भारत को मिल सकता है वो इस इवेंट से ही मिल सकता है, जहाँ पर भारत की दो जोड़ियाँ यहाँ पर उतरेंगी 10 metre air rifle mix team qualification में। पहली जोड़ी है यहाँ पर संदीप सिंह और elavenilvalarivan की और दूसरी जोड़ी है arjunbabuta और यहाँ पर रमिता जिंदाल की। ये जो क्वालिफिकेशन राउंड हो गया ये होगा दोपहर के साढ़े बारह बजे से और अगर यहाँ पर कोई अगले राउंड के लिए क्वालिफाई करते हैं तो मेडल राउंड्स में हमको दिखेंगे दोपहर के दो बजे से। तो आप लोग मिस मत कीजिएगा, कल ही भारत को पहला पदक shooting से अगर ये लोग अच्छा परफॉर्म करें तो मिल सकता है। इसके बाद यहाँ पर 10 मीटर एयर पिस्टल के मेंस के क्वालिफिकेशन भी कल होंगे और ये भी होगा दोपहर के दो बजे से। यहाँ पर नज़र आएंगे भारत के sarbjotsingh और अर्जुन चीमा। इसके बाद यहाँ पर 10 मीटर एयर पिस्टल वुमेंस के क्वालिफिकेशन भी होंगे, जहाँ पर भारतीय दो वुमेन शूटर्स यहाँ पर नज़र आएंगी। यहाँ पर नज़र आएंगी rhythmsangwan और manubhkaker, दोनों ही अच्छे फॉर्म में है और उम्मीद करते हैं ये लोग क्वालिफिकेशन राउंड को इजीली पार कर जाएंगे। ये इवेंट हम लोग देख सकते हैं कल शाम के चार बजे से। इसके बाद यहाँ पर टेनिस पर नज़र डालें तो टेनिस में मेंस डबल्स में फर्स्ट राउंड का मुकाबला अपना खेलने उतरेंगे रोहन बोपन्ना और उनके साथ यहाँ पर एन श्रीराम बालाजी और इनकी जोड़ी का मुकाबला होगा रेबुल और रोजर वेसलिन से। ये मुकाबला हम लोग देख सकते हैं दोपहर के साढ़े तीन बजे से।
इसके बाद यहाँ पर टेबल टेनिस की बात करें तो टेबल टेनिस के इवेंट्स भी कल से शुरू हो रहे हैं, जहाँ पर भारतीय एक ही खिलाड़ी कल हमको नजर आएंगे और वो रहेंगे हरमीत देसाई। उनको अपना राउंड ऑफ 128 का मैच खेलना है और ये जो मुकाबला है ये है जेड अबू यमन के खिलाफ और ये मुकाबला हम लोग देख सकते हैं शाम के साढ़े छः बजे से। इसके बाद बॉक्सिंग में भारत की एक बॉक्सर कल हमको बाउट में नज़र आएंगी और वो रहेंगी प्रीति पवार और उनका जो इवेंट है वो रहेगा वुमेन्स 54 केजी राउंड ऑफ 32, जहां पर उनका सामना होगा वियतनाम की बॉक्सर थी किम आनबो से और इनकी जो ये बाउट है ये हम लोग देख सकते हैं रात के 12 बजे से। और आखिर में भारतीय मेंस हॉकी टीम अपना पहला मुकाबला खेलने उतरेगी न्यूजीलैंड के खिलाफ और ये मुकाबला रहेगा रात के 9 बजे से, तो ये मुकाबला आप लोग मिस मत कीजिएगा। हम उम्मीद करते हैं भारतीय मेंस हॉकी टीम अपना मुकाबला जीतेगी और ओलंपिक की एक अच्छी शुरुआत करेगी।